Unacademy launching our new category crack RPSC grade first teacher exam. यदि आप फर्स्ट ग्रेड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अभी डाउनलोड करें अनअकैडमी एप्लीकेशन और यहां से आप पूरा कोर्स ले सकते हैं, शानदार तरीके से तैयारी कर सकते हैं। Live classes, recorded video, mock test वगैरह सारे यहाँ पर सब्जेक्ट की आपको क्लासें मिल जाएगी। Reasoning, polity, history, English, science, mathematics, Hindi, arts and culture, Rajasthan geography, current affairs, all यहाँ पर सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे। तो अभी डाउनलोड करें अनअकैडमी एप्लीकेशन। राजपाल टेन कोड का यूज करने पर दस परसेंट का आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा।
तो मेरे सभी खाकी वर्दी के दीवाने भाविक नौजवान कांस्टेबल साथी क्लास में एक बार लाइव जुड़ जाएं। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। महिला व बाल अपराध के प्रश्न आया है पहला आपके सामने। महिला उद्यमियों के लिए ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग का मंच कौन सा है? इस प्रश्न का राइट आंसर जिस विद्यार्थी को आ रहा है वो कमेंट बॉक्स में बताएं। इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, महिला ई हाट 2016। जो भी साथी सी बता रहे हैं उन सभी का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। क्लास को सभी साथी लाइक कर दें। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह अक्टूबर, अठारह अक्टूबर, चार अक्टूबर या इनमें से कोई नहीं। अंतर्राष्ट्रीय यानी इंटरनेशनल बालिका दिवस आपका कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय पूछा गया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्यारह अक्टूबर को मनाया जाता है। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो भी जवान साथी आंसर बता रहे हैं सभी का। अगला प्रश्न है कि हाल ही में वर्ष दो हज़ार उन्नीस में डिजाइनर ऑफ द ईयर दो हज़ार उन्नीस का खिताब किसको दिया गया? प्रिया पूनिया, रूमा देवी, सुमन या इनमें से कोई नहीं। वर्ष दो हज़ार उन्नीस में डिजाइनर ऑफ द ईयर का खिताब किसको दिया गया? राइट आंसर हो जाएगा रूमा देवी को। रूमा देवी का संबंध कहाँ से है? बाड़मेर जिले से है। बहुत ही शानदार। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि सादुलपुर चूरू की प्रिया पूनिया का चयन किसमें हुआ है? प्रिया पूनिया एक क्रिकेट खिलाड़ी है, चूरू जिले की लाडली। इसका चयन किसमें हुआ है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हुआ है। बिल्कुल टी ट्वेंटी विश्व कप टीम में इनका चयन हुआ है प्रिया जी का। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है कि संयुक्त राष्ट्र संघ बाल अधिकार समझौते के तहत बच्चों को कौन से अधिकार दिए गए हैं? जीने का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार, भागीदारी का अधिकार या ये सभी? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बच्चों को अधिकार दिए गए हैं ये सभी। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न आ चुका है। बाल विवाह की रोकथाम हेतु कौन सा अधिनियम कौन सा अधिनियम चलाया जा रहा है बाल विवाह को रोकने के लिए? बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम दो हज़ार छह, P C and P A D T कानून, दोनों या इनमें से कोई नहीं।
राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा, बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, बाल यौन हिंसा की रोकथाम के लिए कौन सा अधिनियम लाया गया? बाल अपराध अधिनियम, किशोर न्याय अधिनियम, लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 या इनमें से कोई नहीं। बाल यौन अपराध यौन हिंसा को रोकने के लिए कौन सा अधिनियम लाया गया? राइट आंसर सी हो जाएगा, लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 लाया गया। अगला प्रश्न है, वह कौन सा आयोग है जो बालक और बालिकाओं के अधिकारों के हनन के मामले की जांच और सुनवाई के साथ साथ बच्चों से जुड़े कानूनों योजनाओं के क्रियान्वयन की निगरानी की समीक्षा करता है? राजस्थान राज्य बाल संरक्षण समिति, राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग, जिला बाल संरक्षण इकाई या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न का राइट आंसर बताएं देखें। राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग। जो भी विद्यार्थी बता रहे हैं सभी का राइट है। अगला प्रश्न पूछा गया है, चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर क्या है? एक हज़ार अंठानवे, संतानवे, एक हज़ार निन्यानवे, एक हज़ार इक्यानवे। तो चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर है एक हज़ार अंठानवे। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये महिला बाल अपराध के दस प्रश्न थे, आपके कितने राइट आंसर हुए हैं आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। बिल्कुल सभी साथी क्लास में अंत तक जुड़े रहें। आगे हम देखते हैं इंडिया जीके के कुछ प्रश्न जो Rajasthan Police में पूछे जाएंगे। हमारे भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य है? कितने हैं? बारह, आठ, ग्यारह या नौ? आंसर बताएं भाई झटके के साथ में देखें जल्दी से। जिस भी नौजवान साथी को आंसर आ रहा है सभी का राइट आंसर है। कितने हैं? ग्यारह। सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। हाँ, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सुझाव के आधार पर उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में बारह सदस्य मनोनीत करता है। और यहाँ पर हम बात करें जो यहाँ पर आठ दिए गए हैं, संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं थी? चौदह भाषाएं थी और वर्तमान में बाईस भाषा को मान्यता दी गई है। अगला प्रश्न देखते हैं मेरे बब्बर शेरों, बुद्ध शब्द का अर्थ क्या है? बुद्ध शब्द का अर्थ होता है एक प्रबुद्ध शक्ति। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे हम बोलते हैं महात्मा बुद्ध, तो बुद्ध का अर्थ क्या होता है? हाँ, प्रबुद्ध शक्ति।
अगला प्रश्न है, वर्ष 1917 किसके लिए जाना जाता है? प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति, रूसी क्रांति। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये रूसी क्रांति के लिए जाना जाता है 1917। रूसी क्रांति का मुख्य कारण रूस के शासक जार निकोलस द्वितीय का निरंकुश शासन और उसका मनमानापन, अपनी मनमानी करता था वहाँ का शासक, इसलिए 1917 में रूसी क्रांति हुई। बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छी तैयारी है भाई एग्जाम के लेवल की। अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है स्मिथ को। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल, एडम स्मिथ द्वारा लिखित एक पुस्तक है वेल्थ ऑफ नेशन। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्र, अमेजन, गंगा या नील नदी? विश्व की सबसे लॉन्ग लंबी, सबसे लंबी नदी है आपकी कौन सी नदी है? बिल्कुल नील नदी है। डी आपका राइट हो जाएगा। बिल्कुल बेसिक प्रश्न है ये तो सभी को आना चाहिए। या हम बात करें ब्रह्मपुत्र की, तो इसका उद्गम कहाँ से होता है? तिब्बत में मानसरोवर झील से, 80 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हिमानी से। बिल्कुल इसकी लंबाई है टोटी, टोटल कितनी लंबाई है इसकी? 2900 किलोमीटर, 2900 किलोमीटर है। और भारत में इसकी लंबाई है 916 किलोमीटर। हाँ बिल्कुल, यदि हम बात करें अमेजन की, अमेजन नदी की हम बात करें तो अमेजन नदी बहाव की दृष्टि से विश्व की सबसे चौड़ी नदी है। बहाव की दृष्टि से यदि आपको पूछे सबसे लंबी या सबसे चौड़ी नदी तो आपकी अमेजन नदी है। गंगा नदी को आप सभी जानते ही हो, भारत की सबसे लंबी नदी है और 2525 किलोमीटर है इसकी लंबाई। कितनी है? 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई है। इसका उद्गम होता है गंगोत्री के पास गोमुख हिमानी से। हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं, पत्ती के खंभ मृदुतक का मुख्य प्रकार्य क्या है? तो इसका कार्य है प्रकाश संश्लेषण। क्या है? प्रकाश संश्लेषण। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर रुख करते हैं, बिना देरी किए हुए जल्दी से करवा रहे हैं ताकि आपके समय की बचत हो सके। रोगाणु द्वारा उत्पन्न किए जाने वाला हानिकारक पदार्थ क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा टॉक्सिन या आविष। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये रोगाणु द्वारा उत्पन्न होता है, बिल्कुल विषैला पदार्थ है। अगला प्रश्न देखते हैं, मानव शरीर में स्नायु किसके बने होते हैं?
तो आपके स्नायु किसके बने होते हैं? श्वेत रेशे और कुछ पीत प्रत्यास्थ रेशों के ये बने होते हैं। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रकार के मलेरिया में से कौन सा परणा, परनाशी मलेरिया है? परनाशी मलेरिया है, मलेरिया में बिल्कुल क्या हो जाएगा? दुर्दम, बिल्कुल भी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सिस्टमा नेचुरे पुस्तक किसने लिखी? यह पुस्तक लिखी गई लीनियस के द्वारा। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, सिस्टमा, बिल्कुल। इसमें जीवधारियों को दो जगतों में बांटा है, एक तो पादप जगत, दूसरा जंतु जगत। कौन सा? पादप और जंतु। इसीलिए लीनियस को आधुनिक वर्गीकरण का पिता भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत पर सबसे पहले आक्रमण करने वाला कौन था? फारसी थे, अरबी, आर्य या यूनानी? भारत पर सबसे पहले आक्रमण यूनानियों ने किया था। किसने किया? यूनानियों ने। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं, चक्रवात कब होता है? चक्रवात कब होता है? जब केंद्र में निम्न दाब और चारों ओर उच्च दाब हो जाता है तो चक्रवात आता है। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जायरे का पुराना नाम था। जायरे का पुराना नाम, राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा कांगो। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में अलवण जल की सबसे बड़ी झील कौन सी है? अलवणीय जल की सबसे बड़ी भारतीय झील तो वुलर झील हो जाएगी। कौन सी झील हो जाएगी? वुलर झील, जम्मू कश्मीर में है। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नैनीताल झील आपकी है उत्तराखंड में, और डल झील कहाँ पर है? ये जम्मू कश्मीर में है। अगला प्रश्न देखते हैं, घोल है, घोल क्या है? तो घोल है, इसका राइट आंसर बताओ देखें। दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है घोल। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया पहला कार्बन यौगिक कौन सा है? प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया पहला कार्बन यौगिक है आपका यूरिया। कौन सा है? बिल्कुल यूरिया। जो भी विद्यार्थी बता रहे हैं सभी का राइट आंसर है। और जो आपका लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड आपका खट्टे दूध में पाया जाता है। और ग्लूकोज आपको पता ही है, तुरंत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए इसका यूज करते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसमें कार्बन का अधिकतम प्रतिशत होता है? तो कार्बन का अधिकतम प्रतिशत होता है ढलवा लोहे में। किसमें होता है? ढलवा लोहा। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट अगला अपना टेलीग्राम ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। पूरी जीके की आपको थ्योरी पढ़ना है, नोट्स पढ़ने हैं हमारे, तो हमारी वेबसाइट पर आप विजिट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सोनोग्राफी में प्रयुक्त तरंगे कौन सी होती है? तो सोनोग्राफी में कौन सी तरंगे होती है? पराश्रव्य तरंगे, बी आपका राइट आंसर। पराश्रव्य तरंगे वो होती है जिनकी आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, सभी तेल किस कार्बनिक यौगिक के नाम से जाने जाते हैं? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, हाइड्रोकार्बन। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, हाइड्रोकार्बन। सभी तेल हाइड्रोकार्बन कार्बनिक यौगिक के नाम से जाने जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रथम राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार किसको प्राप्त हुआ? मदर टेरेसा को, मोरारजी देसाई, जेआरडी टाटा या इनमें से कोई नहीं। प्रथम राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार ये आपको मिला था मदर टेरेसा को। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस आपका आठ सितंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? आठ सितंबर को। और अठारह मार्च को आयुध निर्माण दिवस मनाया जाता है। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक को निर्माताओं का राजकुमार कहा गया है? शाहजहां, बाबर, अकबर या जहांगीर? राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां। एक नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। जहांगीर का उत्तराधिकारी था शाहजहां। यहां पर हम बात करते हैं इस प्रश्न की, तो इस प्रश्न से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। जैसे यहाँ पर बाबर, तो बाबर की बात करूं तो बाबर पंद्रह सौ छब्बीस में भारत आया और पंद्रह सौ तीस तक ये रहा था। मुगल वंश का संस्थापक था बाबर। हाँ, बाबर ने पंद्रह सौ सात ईस्वी में बादशाह की उपाधि धारण की। इससे पहले किसी ने बादशाह की उपाधि धारण नहीं की थी। यहाँ बात करें हम अकबर की, तो अकबर का जन्म हुआ था पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ चौबीस को। हमीदा बानो बेगम के गर्भ से इसका जन्म हुआ था अकबर का। यहाँ बात करें हम जहांगीर की, तो जहांगीर सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी तक, और ये अकबर का उत्तराधिकारी था जहांगीर, अकबर का पुत्र था। अगला प्रश्न देखते हैं, भूकंप को ये भी कहा जाता है, तो भूकंप को कंपन या ट्रेमर कहा जाता है। एक नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा, बिल्कुल बेसिक प्रश्न है, सभी को आना चाहिए। हमारा वायुमंडल कितनी परतों में बंटा हुआ है?
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तुक्के के साथ राइट आंसर आना चाहिए पांच। कितने? पांच। क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल। पांच यहाँ पर है, मंडल है, बिल्कुल पांच पढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि पादप के फेफड़े हैं पुष्प, जड़, पत्तियां या तना। तो पादप का फेफड़ा कहा जाता है पत्तियों को। किसको कहा जाता है? पत्तियों को। पत्तियों का मुख्य कार्य होता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन बनाना। यहाँ बात करें हम पुष्प की, तो पुष्प या फूल ये पौधे का जनन अंग होता है। क्या होता है? जनन अंग। और जड़ आप सभी जानते ही हो, दो प्रकार की जड़ होती है, मूसला मूल और एक अपस्थानिक जड़। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा परिवर्तन रासायनिक नहीं है? लोहे में जंग लगना, पानी का भाप में बदलना, दूध से दही बनना, कोयले को जलाना। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? दो नंबर हो जाएगा, भाप का पानी में बदलना। भाप में का पानी में बदलना रासायनिक वाष्पीकरण होता है। लोहे में जंग लगने से बचाव करने के लिए उसके ऊपर क्या करते हैं? जस्ते की परत चढ़ाते हैं, जस्तीकरण करते हैं। और दूध से दही बढ़ना लैक्टिक अम्ल के द्वारा बनता है। अगला प्रश्न देखते हैं, बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया? तो राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा, थॉमस अल्वा एडिसन के द्वारा बिजली के बल्ब का आविष्कार किया गया। और जेम्स वाट ने भाप के इंजन का आविष्कार किया था। हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया? हवाई जहाज का आविष्कार किया था राइट ब्रदर्स ने। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, रावलपिंडी एक्सप्रेस कौन कहलाता है? रावलपिंडी एक्सप्रेस आपका शोएब अख्तर कहलाता है। कौन कहलाता है? शोएब अख्तर। ये पाकिस्तान का गेंदबाज है। और इमरान खान ये भी पाकिस्तान का क्रिकेटर था। सचिन तेंदुलकर ये भी क्रिकेटर है जो वर्तमान में राज्यसभा के सदस्य हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, पौधे में जल का परिवहन किसके माध्यम से होता है? पौधे में जल का परिवहन होता है जाइलम ऊतक के द्वारा। किसके द्वारा? जाइलम। और भोजन का होता है फ्लोएम के द्वारा। तो ये दोनों चीजें आप ध्यान रखना। अगला प्रश्न क्या है कि भारत में महान वयोवृद्ध के नाम से किन्हें जाना जाता है? महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, दादाभाई नौरोजी, रविंद्रनाथ ठाकुर। महान वयोवृद्ध दादाभाई नौरोजी को कहा जाता है। किसको? दादाभाई नौरोजी। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के नाम से जाना जाता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पूर्ण स्वराज्य का नारा दिया था। और रविंद्रनाथ टैगोर या ठाकुर ने जन गण मन अधिनायक जय है, यानी हमारा जो राष्ट्रीय गान है ये लिखा था रविंद्रनाथ टैगोर ने।
भारत में के किस राज्य ने सबसे ज़्यादा उप प्रधानमंत्री दिए हैं? सबसे ज़्यादा उप प्रधानमंत्री किस राज्य के बने हैं? तो ये राइट आंसर आपका गुजरात ही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गुजरात। राजधानी है इसकी गांधीनगर। हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं। उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति किसके सलाह से करता है? प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश या राज्यपाल? उच्च न्यायालयों के जो न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति किसकी सलाह पर करता है? राइट आंसर कौन बताएगा? देखिए इसका कमेंट बॉक्स में बताएं। इस प्रश्न का राइट आंसर बताना है, देखिए कमेंट में किसका राइट आता है। भारत और पाकिस्तान को कौन सी रेखा अलग करती है? भारत और पाकिस्तान को अलग करती है आपकी रेड क्लिफ रेखा, और मैकमोहन रेखा है भारत और चीन के बीच में। अगला प्रश्न देखते हैं, ट्रांसफार्मर क्या कार्य करता है? तो ट्रांसफार्मर एसी, एसी पर कार्य करता है, यानी कि एक ऐसा यंत्र है जो एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में और निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में बदलता है। कौन बदलता है? ट्रांसफार्मर। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। एक आपसे ये प्रश्न पूछा गया है, इसका आप आंसर दें। न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति किसकी सलाह पर करता है? कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। क्लास को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।